नमस्कार दोस्तों, Kavita Yadav यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। सबसे पहले आप सभी को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। ईश्वर करे आपके जीवन में ढेर सारी खुशियां आएं। तो शुरुआत कर लेते हैं आज की क्लास के अभ्यास प्रश्न पत्र नंबर एक से। अभी हाल ही में होने वाली TGT PGT hindi की परीक्षाओं को ध्यान में रखते हुए हम अधिक से अधिक प्रश्नों को करते हुए आगे बढ़ रहे हैं, जो कि आप लोगों के लिए किसी भी स्टेट के अंतर्गत होने वाली TGT PGT hindi की परीक्षाओं के लिए तो हेल्पफुल होएगी, साथ ही जो है एनटीए नेट की परीक्षा हो या किसी भी और अन्य कोई अदर परीक्षा हो जिसमें हिंदी साहित्य, भाषा विज्ञान या काव्य शास्त्र संबंधी प्रश्न पूछे जाते हैं, सभी के लिए ये क्लास काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। तो साथ ही आज हम कुछ प्रश्नों को जो है सीडीपी के प्रश्नों को भी आज की क्लास में करने की कोशिश करते हैं, करेंगे और स्पेशल अभ्यास प्रश्न पत्रों को हम जो है करते हुए आगे बढ़ेंगे, ताकि इन प्रश्न पत्रों, इन प्रश्नों के माध्यम से आपको काफ़ी परीक्षा में हेल्प मिल सके। तो देख लेते हैं, शुरुआत कर लेते हैं प्रश्न नंबर एक से। मनु कला शशि भान कला सोलह सो बनिए किस रासो ग्रंथ की पंक्तियाँ है? तो ये मनु कला शशि भान कला, ये पंक्ति काफ़ी बार परीक्षा में पूछी जाती है। ये पृथ्वीराज रासो ग्रंथ की पंक्ति है जो कि चंद बरदाई जी द्वारा लिखा गया है। ये यहाँ पर बिसल देव रासो की थोड़ी टाइपिंग मिस्टेक है भाई, ऐसे आएगा बिसल देव, बिसल देव रासो। इसके बाद बात करें आगे, अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर दो, पृथ्वीराज रासो के विषय में कौन सी धारणा अधिक उपयुक्त है? तो प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है। तो पृथ्वीराज रासो को वैसे प्रमाणिक भी माना गया है, अप्रमाणिक भी माना गया है और अर्धप्रामाणिक भी माना गया है, लेकिन विद्वानों द्वारा किसी ने पृथ्वीराज रासो को प्रमाणिक माना है तो किसी ने अप्रमाणिक, किसी ने अर्धप्रमाणिक। लेकिन प्रश्न में पूछा क्या गया है कि कौन सी धारणा अधिक उपयुक्त है, अधिक उपयुक्त कौन सी धारणा है इनमें से? अर्ध प्रमाणिक माना गया है पृथ्वीराज रासो को, ये धारणा अधिक उपयुक्त मानी जाती है। और ये अर्ध प्रमाणिक किसने माना है तो ये भी ध्यान रखना है, हजारी प्रसाद ने, हजारी प्रसाद द्विवेदी ने, सुनीति कुमार चटर्जी ने और जो है मुनि जिन विजय ने। इन तीनों विद्वानों ने पृथ्वीराज रासो को अर्ध प्रमाणिक माना है। और साथ ही जो है प्रमाणिक मानने वाले विद्वान, अप्रमाणिक मानने वाले विद्वान, ये हम व्याख्या सहित प्रश्नों को जब कर करते हुए चल रहे हैं तो बार बार इनको रिवाइज करते हुए भी आगे बढ़ रहे हैं। तो आप लोगों को हमारी जो हिंदी साहित्य से सम व्याख्या सहित प्रश्नों की जो सीरीज चली हुई है वो उसके माध्यम से आप जो है अधिक से अधिक प्रश्नों का अभ्यास कर सकते हो, आपकी परीक्षाओं के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। तो देख लेते हैं प्रश्न नंबर तीन, नारी निंदा किस संप्रदाय में मिलती है? नारी निंदा हमें नाथ संप्रदाय में मिलती है। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर चार, आदिकाल में रचित काव्य सर्वाधिक किस साहित्य में रचे गए? तो आदिकाल में रचित काव्य जो सर्वाधिक हमारे जैन साहित्य में रचे गए, ये भी ध्यान रखना है। और अंत में आप लोगों को अपना स्कोर भी बता देना है। अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक करते हुए भी चलना है, ताकि मुझे भी नेक्स्ट क्लास बनाने का मोटिवेशन मिलता रहे। तो देख लेते हैं प्रश्न नंबर पाँच, राहुल सांकृत्यायन द्वारा संपादित दोहा कोश में किस कवि की रचनाएं संपादित की गई? तो राहुल सांकृत्यायन जी द्वारा संपादित जो दोहा कोश में है निम्नलिखित में से सरहपाद की जो रचनाएं हमें देखने को मिलती है संपादित की गई। तो सरहपाद आप सभी को पता है सिद्ध कवि रहे हैं और हिंदी के प्रथम कवि माने जाते हैं राहुल सांकृत्यायन जी द्वारा। तो देख लेते हैं हिंदी निम्न में से किस भाषा परिवार की भाषा है? तो हिंदी निम्नलिखित में से किस भाषा परिवार की भाषा है ये आपको बताना है। तो भारोपीय भाषा परिवार के अंतर्गत आती है हिंदी। उसके बाद देख लेते हैं प्रश्न नंबर सात हमारा, भारतीय आर्य भाषा परिवारों परिवार की भाषाओं का मूल स्रोत कौन सी भाषा मानी जाती है? तो भारतीय आर्य भाषाओं परिवार का मूल स्रोत पूछा जाए तो वैदिक संस्कृत मानी जाती है। वैदिक संस्कृत से निकल कर आई लौकिक संस्कृत, लौकिक संस्कृत से निकले पाली, पाली से प्राकृत, प्राकृत से अपभ्रंश, फिर धीरे धीरे हिंदी का विकास हुआ। उसके बाद बात करें आगे प्रश्न नंबर आठ, तमिल, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम भाषाएं किस भाषा परिवार से संबंध रखती है? तो ये हमारी जो भाषाएं हैं ये द्रविड़ भाषा परिवार से संबंध रखती हैं। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर नौ, भाषा का मूल रूप कौन सा है? तो भाषा का मूल रूप निम्नलिखित में से भाषा का जो मूल रूप है वो कौन सा माना जाता है? मौखिक रूप। मौखिक रूप भाषा का मूल रूप माना जाता है। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर दस, खड़ी बोली हिंदी का साहित्यिक रूप किस शताब्दी में विकसित हुआ? तो खड़ी बोली हिंदी का साहित्यिक रूप जो है उन्नीसवीं शताब्दी में विकसित हुआ। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न है हिंदी को भारतीय संविधान के संघ की राजभाषा के रूप में कब मान्यता मिली? तो भारतीय संविधान के संघ की राजभाषा के रूप में हिंदी को मान्यता मिली है चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देख लेते हैं आगे प्रश्न संख्या बारह, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी ने किस पत्रिका के माध्यम से खड़ी बोली हिंदी को परिष्कृत और परिमार्जित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है? तो सही आंसर हो जाएगा हमारा सरस्वती पत्रिका। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न नंबर तेरह, उत्तर भारत की खड़ी बोली हिंदी दक्षिण के उत्तर भारत की खड़ी बोली हिंदी दक्षिण के किस रूप में विकसित हुई? तो उत्तर भारत की खड़ी बोली दक, हिंदी दक्षिण के हमें दक्षिणी हिंदी के रूप में विकसित होती हुई देखने को मिलती है। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर चौदह, मध्यकाल में राजकाज की भाषा के रूप में किस भाषा को मान्यता मिली? राजकाज है भाई ये, राजकाज। मध्यकाल में जो राजकाज की भाषा के रूप में जो है फारसी भाषा को मान्यता प्राप्त हुई। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी मानी जाएगी? ये कहा गया संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार, आपको बताना है। आंसर हो जाएगा हमारा अनुच्छेद 343। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है हमारा, ब्रज भाषा और अवधी किस काल की काव्य भाषाएँ थी? ब्रज भाषा और अवधी निम्नलिखित में से किस काल की काव्य भाषाएँ थी, ये आपको बताना है। तो मध्यकाल की जो ये काव्य भाषाएँ थी ब्रज भाषा और अवधी, तो ये आपको ध्यान कर रखना है। मध्यकाल के अंतर्गत भी जो है एक आता है हमारा पूर्व मध्यकाल भक्ति काल के नाम से जाना जाता है, जिसमें हमें रामचरितमानस जैसे महाकाव्य की रचना अवधी भाषा में देखने को मिली। साथ ही जो है उत्तर मध्यकाल हमारा रीति काल का नाम आता है, तो रीति काल और भक्ति काल में जो है ब्रज भाषा और अवधी काव्य भाषा के रूप में रही, ये आप सभी को पता है। पूरा का पूरा ब्रज भाषा, पूरा का पूरा जो रीति काल है ब्रज भाषा में लिखा गया। पढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सत्रह। थोड़ा जल्दी जल्दी करने की कोशिश करेंगे भाई, एक्सप्लेनेशन हम कम करेंगे आज के प्रश्नों में, क्योंकि व्याख्या सहित प्रश्नों की हमारी सीरीज चली हुई है, उसमें आप लोगों को सभी तथ्य देखने को साथ साथ मिल जाते हैं। तो तथ्यों की बार बार रिवीजन ही आपको सफलता दिलाएगी। तो देख लेते हैं प्रश्न नंबर सात, क्योंकि आज हमारे प्रश्नों की संख्या अधिक है, लगभग हम सौ प्रश्नों को करने की कोशिश करेंगे आज की सीरीज़ के अंतर्गत। तो देख लेते हैं, थोड़ा जल्दी जल्दी केवल आंसर को ही हम देखते हुए चलेंगे। हिंदी की बोलियों को कितने वर्गों में रखा गया? तो हिंदी की जो बोलियों है उनको पांच वर्गों में रखा गया। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न देख लेते हैं। बुंदेली और कन्नौजी बोली हिंदी के किस भाषा वर्ग की बोलियां हैं? तो बुंदेली और कन्नौजी दोनों पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आती हैं और ये हमारी पश्चिमी हिंदी निकली है शौरसेनी अपभ्रंश से। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है, आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं का विकास किससे हुआ? भारतीय सॉरी भाई, आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं का जो विकास है वो किससे माना जाता है, ये आपको बताना है। ये माना जाता है संस्कृत से। उसके बाद अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न नंबर बीस, भोजपुरी मूलतः किस प्रदेश की बोली है? तो भोजपुरी बोली जो है बिहार की बोली मानी जाती है। बिहार की के अंतर्गत जो है पूर्वी बिहारी बोली आई और जो है एक आई है हमारी जो है पश्चिमी बिहारी। तो दो भागों में बांटा गया बिहार की बोलियों को, पूर्वी बिहारी और पश्चिमी बिहारी। आपको ये बताना है पूर्वी बिहारी किसके अंतर्गत आती है, पश्चिम के अंतर्गत या पूर्वी बोली के अंतर्गत। ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, क्योंकि व्याख्या सहित प्रश्नों को जब हम करते हैं तो सभी तथ्यों को साथ साथ बार बार रिवाइज करते हुए चलते हैं ताकि आपको अच्छे से याद रह पाए। और जिस प्रश्न का आंसर आप कमेंट बॉक्स में लिख कर देते हो तो वो प्रश्न अगर परीक्षा में भी पूछा जाता है तो आपका कभी भी गलत नहीं होगा। इसी उद्देश्य के साथ हम जो है बार बार प्रश्नों को, तथ्यों को दोहराने की कोशिश करते हुए आगे बढ़ते हैं बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 21, मानक हिंदी का विकास किस बोली में हुआ? तो मानक हिंदी का विकास निम्नलिखित में से जो है खड़ी बोली हिंदी में हुआ। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न हमारा, भाषा के संदर्भ में अशुद्ध तथ्य कौन सा है? तो भाषा अर्जित संपत्ति है, बिल्कुल सही है। भाषा यानी सीखी जाती है, अर्जित की जाती है। तो और भाषा परिवर्तनशील है, भाषा परिवर्तनशील है, बिल्कुल सही है। भाषा सामाजिक वस्तु नहीं है, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा, क्योंकि इसमें अशुद्ध तथ्य पूछा हुआ है, अर्थात गलत पूछा हुआ है। सामाजिक वस्तु नहीं है, तो समाज से संबंध रखती है भाषा, तो ये आपका हो जाएगा आंसर सी हमारा आंसर हो जाएगा। और भाषा अनुकरण द्वारा अर्जित की जाती है, अनुकरण से सीखी जाती है, ये बिल्कुल डी हमारा सही है। बढ़ते हैं आगे। गिरीश शब्द में निम्नलिखित में से कौन सी संधि है? तो गिरीश जो हमारा शब्द यहाँ पर दिया गया है उसमें दीर्घ संधि है। बढ़ते हैं आगे। सिर तोड़ में कौन सा समास है? सिर तोड़ में जो है निम्नलिखित में से कर्म तत्पुरुष समास दिया हुआ है। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है, महात्मा निम्नलिखित में से कौन सा समास है? महात्मा शब्द में कौन सा समास है ये पूछा हुआ है। तो महात्मा शब्द में जो है हमारा कर्मधारय समास है। उसके बाद देख लेते हैं आगे प्रश्न नंबर 26, पत्र लेखन निम्न में से कितने प्रकार के होते हैं? तो पत्र लेखन हमारे तीन प्रकार के होते हैं, औपचारिक, अनौपचारिक और व्यावहारिक। बढ़ते हैं, सॉरी भाई, औपचारिक, अनौपचारिक और व्यावसायिक, ये हमारे तीन प्रकार के पत्र होते हैं। उसके बाद देख लेते हैं आगे प्रश्न नंबर 27, हिंदी के प्रसिद्ध कहानीकार निम्नलिखित में से कौन है? तो प्रसिद्ध कहानीकार का नाम आता है तो हम प्रेमचंद जी को आंसर में लगाएंगे। प्रेमचंद जी को ही केंद्र में रख करके कहानी का जो है भी को कई भागों में बांटा गया। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न नंबर 28, तितली उपन्यास के लेखक निम्नलिखित में से कौन है? तितली उपन्यास जो लिखा वो जयशंकर प्रसाद जी द्वारा लिखा गया। निम्नलिखित में से अलंकार कौन सा है? तो इनमें से जो अलंकार का भेद पूछा हुआ है, इनमें से कौन सा अलंकार का भेद है? तो हमारा शब्दालंकार जो है अलंकार का एक भेद है, जो कि अर्थालंकार और शब्दालंकार मुख्य रूप से अलंकार के भेद माने जाते हैं। लेकिन लाटानुप्रास और छेकानुप्रास ये हमारे जो है अनुप्रास अलंकारों के भेद हैं। ये अनुप्रास अलंकार का भेद नहीं पूछा है, यहाँ पर अलंकार का भेद पूछा हुआ है, तो आंसर हो जाएगा हमारा शब्दालंकार। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर तीस, निम्नलिखित में से अर्थालंकार के कितने भेद होते हैं? तो अर्थालंकार के हमारे बारह भेद होते हैं। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न देख लेते हैं। निम्नलिखित में से रस का कौन सा भेद है? तो इनमें से जो है करुण रस होता है हमारा, ये उल्लेख रूपक नाम का कोई रस नहीं होता। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर बत्तीस, निम्नलिखित में से अर्थ के अनेकार्थ शब्द बताइए। तो अर्थ के जो अनेकार्थ शब्द हैं इनमें से हो जाएँगे एक कारण, मतलब और धन। धन अर्थ हमारा धन भी होता है। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न नंबर तैंतीस, भारत में सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा निम्नलिखित में से कौन सी है? सबसे अधिक बोली जाने वाली भारत में जो है हिंदी बोली जाती है। बढ़ते हैं आगे, हिंदी भाषा का जन्म किससे हुआ? हिंदी भाषा का जन्म पूछा हुआ है तो ये हुआ हमारा अपभ्रंश से। ये आपको ध्यान रखना है। अगर ये पूछ लिया जाए भारतीय आर्य भाषाओं का, का जो जन्म है वो कहाँ से हुआ, कौन सी भाषा मानी जाती है भारतीय आर्य भाषाओं की जननी, तो हमारी संस्कृत मानी जाएगी। लेकिन हिंदी भाषा का जन्म पूछा जाए तो अपभ्रंश से निकली थी हिंदी। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर पैंतीस, हिंदी में को निम्नलिखित में से कौन सी बोली अथवा भाषा हिंदी के अंतर्गत नहीं आती? कौन सी बोली और भाषा हिंदी के अंतर्गत नहीं आती, ये आपको बताना है। अवधी, बांगरू, कन्नौजी व तेलुगु। आंसर हो जाएगा हमारा तेलुगु। तो थर्टी फाइव का आंसर हो जाएगा तेलुगु। तीनों जो भाषा बोली अथवा भाषाएँ हैं वे हिंदी के अंतर्गत आती हैं। अवधी पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आती है, बांगरू और जो कन्नौजी पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आती हैं। उसके बाद बात करें आगे, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर छत्तीस, हिंदी की विशिष्ट बोली ब्रज भाषा निम्नलिखित में से किस रूप में सबसे अधिक प्रसिद्ध है? तो हिंदी की जो विशिष्ट बोली है ब्रज भाषा, वे निम्नलिखित में से काव्य भाषा के रूप में प्रसिद्ध हुई है। पढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न हमारा, लिपि के विकास क्रम में पहली लिपि कौन सी है? तो लिपि के विकास क्रम में पहली लिपि चित्रलिपि मानी जाती है। बढ़ते हैं आगे, मैथिल कोकिल किसे कहा जाता है? मैथिल कोकिल आदिकाल के प्रमुख कवि विद्यापति को कहा जाता है।
कृष्ण काव्य के की अपार संपदा किस भाषा में है? कृष्ण काव्य की अपार संपदा हमें ब्रज भाषा में देखने को मिलती है। सूरदास जी जो कि कृष्ण काव्य धारा के प्रसिद्ध कवि रहे हैं, उन्होंने ब्रज भाषा में रचनाएं लिखी थी। उसके बाद देख लेते हैं प्रश्न नंबर चालीस, ब्रज भाषा खड़ी बोली, हरियाणवी, बुंदेली, कन्नौजी बोलियां हिंदी की हिंदी की बोलियों के किस वर्ग में आती है? तो ये आती है हमारी पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत। ये सभी बोलियां हमारी पश्चिमी हिंदी से की है। देख लेते हैं आगे। और पश्चिमी हिंदी का विकास जो है, पश्चिमी हिंदी का जो उदय है वो शौरसेनी अपभ्रंश से हुआ, ये आप सभी को पता है। बढ़ते हैं आगे प्रश्न नंबर इकतालीस, निम्नलिखित में से कौन सी कौन सा जो शब्द है अशुद्ध है? तो इनमें से कौन सा शब्द अशुद्ध लिखा हुआ है? कल्याण बिल्कुल शुद्ध लिखा हुआ है, रसायन भी और कलश भी। ये हमारा जो है पुण्य में छोटे ऊ की मात्रा आएगी। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द शुद्ध है? यहाँ पर जो शुद्ध लिखा हुआ वो शब्द है वो हमारा प्राण, प्राण यहाँ पर शुद्ध लिखा हुआ है। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर तैंतालीस, निम्नलिखित में से सम्मान शब्द का सम्मान का शुद्ध रूप बताइए। तो यहाँ पर सम्मान लिखा हुआ है, होता क्या है हमारा सम्मान होता है। आंसर हो जाएगा हमारा सी। बढ़ते हैं आगे प्रश्न नंबर चवालीस, निम्नलिखित में से अल्पप्राण वर्ण को कौन सा है? तो अल्पप्राण जिस वर्ण को बोलने में जो है मुख से कम वायु निकलती है वे हमारे अल्पप्राण के अंतर्गत आते हैं। तो किसी भी जो वर्ग का जो पहला, तीसरा और पांचवा ये वर्ण दिए गए हो ये हमारे अल्पप्राण में शामिल होंगे, जैसे कि क और ख को छोड़कर ग। तो आंसर हो जाएगा हमारा डी। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न देख लेते हैं प्रश्न नंबर पैंतालीस, तुम, तुमने, तुम लोगों यह निम्नलिखित में से किस वचन से संबंध रखते हैं? तो ये हमारे बहुवचन के शब्द है। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है, पर्याय पर्यावरण शब्द का सही संधि विच्छेद कौन सा है? तो पर्यावरण जो शब्द है इसमें सही संधि संधि विच्छेद है पली परि प्लस में आवरण। परि प्लस में आवरण हमारा पर्यावरण शब्द का सही संधि विच्छेद हो जाएगा। अगर ये पूछ लिया जाए तो इसमें संधि कौन सी है, तो संधि हमारी पर्यावरण शब्द में यण संधि है, ई प्लस आ, ये यहाँ पर मिल करके क्या बन रहा है, यह बन रहा है। तो ध्यान रखना है ये यण संधि का उदाहरण है। तो उसके बाद देख लेते हैं आगे। अगला प्रश्न हमारा पवन का सही संधि विच्छेद निम्नलिखित में से कौन सा है? तो पवन का जो हमारा संधि विच्छेद है वो हो जाएगा पो प्लस अन। यहाँ पर ओ प्लस ए मिलकर क्या बन रहा है? आओ, ये हमारा बन रहा है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? पवन। तो सॉरी भाई, ये आंसर हो जाएगा हमारा बी, पवन शब्द बन जाएगा। ये हमारा किस संधि का उदाहरण है? तो ये हमारा जो है अयादि संधि का उदाहरण है, ये भी आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देख लेते हैं आगे अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर अड़तालीस, साग पात में निम्नलिखित में से कौन सा समास है? साग पात जो शब्द दिया हुआ है यहाँ पर, ये दोनों पद जो समान होने के कारण द्वंद्व समास है हमारा। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर उनचास, नील कमल में निम्नलिखित में से कौन सा समास है? नील कमल में जो है कर्मधारय समास है। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर पचास, हिंदी भाषा का जन्म किससे हुआ? अगर हिंदी भाषा का जन्म पूछा जाए तो अपभ्रंश से। ये दो एक दो प्रश्न हमारे रिपीट हो गए है भाई इसमें। निम्नलिखित में से कौन सी बोली अथवा भाषा हिंदी के अंतर्गत नहीं आती? तो इनमें तेलुगु हिंदी के अंतर्गत नहीं आती। हिंदी की विशिष्ट बोली ब्रज भाषा निम्नलिखित में से किस रूप में सबसे अधिक प्रसिद्ध हुई? तो ये काव्य भाषा के रूप में सबसे अधिक प्रसिद्ध हुई। उसके बाद देख लेते हैं अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर 53, निम्नलिखित में से कौन सा मोहन राकेश का नाटक नहीं है? तो इनमें से जो है लहरों का राजहंस, आषाढ़ का एक दिन और आधे अधूरे, तीनों नाटक मोहन राकेश जी के हैं, लेकिन जो है अंधा युग नाटक जो है धर्मवीर भारती जी का है, धर्मवीर भारती। उसके बाद देख लेते हैं अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर चौवन, भटनी किस उपन्यास की नायिका है? तो भटनी जो है, भटिनी जो है हमारी बाणभट्ट की आत्मकथा की नायिका है और ये इनका उपन्यास है। कई बार ये विधा भी पूछ ली जाती है, बाणभट्ट की आत्मकथा किस विधा की रचना है? हजारी जो ये हमारे हजारी प्रसाद जी का ये इनका उपन्यास है और भटनी इनकी प्रमुख नायिका मानी जाती है। निपुण या भटनी ये हजारी प्रसाद जी का उपन्यास है। उसके बाद देख लेते हैं आगे अगला प्रश्न हमारा, इनमें से कौन सा युग द्विवेदी युग, इनमें से कौन सा जो कवि है द्विवेदी युग के अंतर्गत शामिल नहीं है? तो अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध भी द्विवेदी युग के कवि हैं, रामनरेश त्रिपाठी भी और मैथिली शरण गुप्त भी, लेकिन सोहनलाल द्विवेदी ये द्विवेदी युग के कवि नहीं है, बल्कि ये राष्ट्रीय संस्कृत धारा के कवि माने जाते हैं। उसके बाद देख लेते हैं आगे प्रश्न नंबर छप्पन, आचार्य रामचंद्र शुक्ल के इतिहास ग्रंथ का नाम बताइए। तो हिंदी साहित्य का इतिहास इन्होंने लिखा था, उन्नीस सौ उनतीस में प्रकाशित हुआ। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न है हिंदी साहित्य का इतिहास सर्वप्रथम किस भाषा में लिखा गया? तो सबसे पहले हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा गया फ्रेंच भाषा में। गार्स गार्सा दा तासी जी द्वारा the Histoire the literature and Hindustan नाम से इन्होंने हिंदी साहित्य का इतिहास ग्रंथ फ्रेंच भाषा में लिखा। उसके बाद देख लेते हैं आगे प्रश्न नंबर अट्ठावन, आध्यात्मिक रंग के चश्मे आजकल बहुत सस्ते हो गए हैं, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का कथन किस कवि के संबंध में है? तो ये विद्यापति जी के संबंध में शुक्ल ने कहा। उसके बाद देख लेते हैं आगे, निम्नलिखित में से कौन सी भाषा अष्टम अनुसूची में सम्मिलित नहीं है? तो इनमें से कौन सी भाषा अष्टम अनुसूची में शामिल नहीं की गई? तो वो भाषा है इनमें से मगही, मैथिली, कोंकणी और सिंधी, ये सभी भाषाएँ अष्टम अनुसूची में शामिल की हुई है। उसके बाद देख लेते हैं प्रश्न नंबर साठ। अगला प्रश्न हमारा, वर्तमान में संविधान की अष्टम अनुसूची में कितनी भाषाओं का उल्लेख मिलता है? तो वर्तमान में पूछा हुआ है तो बाईस भाषाओं का उल्लेख हमें मिलता है। अगर शुरुआत में पूछ लिया जाए तो शुरुआत में हमें चौदह भाषाओं का उल्लेख मिलता था। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर इकसठ, संविधान के बानवें संशोधन अधिनियम दो हज़ार तीन द्वारा कितनी भाषाओं को भारतीय भाषाओं में शामिल किया गया? तो ये हमारी चार भाषाएँ हैं, मैथिली, डो मैथिली, बोडो, डोगरी और संथाली। इन चार भाषाओं को संविधान के बानवें संशोधन में शामिल किया गया। आगे बढ़ते हैं, दृष्टकूट पदों की रचना किस कवि ने की? तो सूरदास जी द्वारा साहित्य लहरी में दृष्टकूट पदों की रचना की गई। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न हमारा, उक्ति व्यक्ति प्रकरण के लेखक कौन है? तो दामोदर शर्मा उक्ति व्यक्ति प्रकरण के ग्रंथ के लेखक माने जाते हैं। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, मेरी तेरी उसकी बात की रचना किसने की? तो यशपाल जी द्वारा लिखी गई मेरी तेरी उसकी बात रचना। बढ़ते हैं आगे, श ध्वनि का उच्चारण स्थान बताइए। तो श ध्वनि जो ये श शलगम वाला श है, इसका उच्चारण स्थान हो जाएगा हमारा तालव्य, तालव्य इसका उच्चारण स्थान हो जाएगा। अगर ये वाला श पूछ लिया जाए, श षटकोण वाला, तो मूर्धन्य आंसर होगा। अगर ये वाला स सड़क वाला स होगा तो दंत आंसर होगा। तो सभी ये श किस ध्वनि का जो उच्चारण स्थान है किस प्रकार से कौन सा माना जाता है, आपको ध्यान रखना है। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर छियासठ, जगत जानो जिन्हीं सकल सो हरि जानो नाही, जो आँखिन सब देखी आँखिन न देखी जाए। उक्त पंक्तियाँ में जो है अलंकार पूछा हुआ है, तो ये इसमें अलंकार जो है उदाहरण अलंकार दिया हुआ है। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न देख लेते हैं, हिंदी के खड़ी बोली शब्द के प्रयोग का श्रेय किसे जाता है? आंसर हो जाएगा हमारा जॉन गिलक्राइस्ट जी को। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, और हिंदी के लिए खड़ी बोली को काव्य भाषा के रूप में सबसे पहले प्रयोग में लाने का श्रेय पूछा जाए तो महावीर प्रसाद द्विवेदी का नाम आएगा भाई, ध्यान रखना है। बढ़ते हैं आगे, किसी भी प्रकार से प्रश्नों को घुमा फिरा कर पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न हमारा, खड़ी बोली शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख किसने किया? तो खड़ी बोली शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख करने वाले विद्वान लल्लू लाल जी रहे हैं। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, हिंदी भाषा को हिंदुस्तानी से पृथक देशी भाषा के रूप में सबसे पहले किसने स्वीकार किया? तो सही आंसर हो जाएगा इसका हमारा विलियम प्राइस ने। आज के जो इस अभ्यास प्रश्न पत्र में भाई भाषा विज्ञान के प्रश्न अधिक आ गए हैं, तो आगे के प्रश्न पत्रों में जो है ध्यान दिया जाएगा, क्योंकि संपूर्ण हिंदी के जो हम इक्वल तरीके से प्रश्नों को यहाँ पर लाने की कोशिश करेंगे। कुछ भाषा विज्ञान के प्रश्न होंगे तो कुछ आपको काव्य शास्त्र संबंधी प्रश्न देखने को मिलेंगे, तो कुछ जो है संपूर्ण हिंदी साहित्य के प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें काव्यखंड और गद्यखंड दोनों शामिल होंगे। और साथ ही जो है सीडीपी के प्रश्नों को भी हम इस अभ्यास प्रश्न में प्रश्न पत्र में करने की कोशिश करेंगे, ताकि हमारे जो है कुछ इम्पोर्टेंट जो प्रश्न है जो पिछली परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं वे प्रश्न हमारे बार बार रिपीट होते रहे और उन्हीं तथ्यों में से जो है उन्हीं प्रश्नों में से आपको परीक्षा में जब प्रश्न देखने को मिले तो आसानी से उनका सही आंसर दे सकोगे। तो एक बार फिर से कहना चाहूँगी भाई, वीडियो आपको पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करते हुए चलना है। बढ़ते हैं आगे, अगला देख लेते हैं मानकीकरण का सर्वप्रथम उल्लेख किसने किया? तो मानकीकरण का सर्वप्रथम उल्लेख एथरटन जी ने किया है। उसके बाद मानक हिंदी की आधार बोली, मानक हिंदी की आधार बोली जो है कोरवी मानी जाती है, जो कि कोरवी को ही खड़ी बोली के नाम से भी जाना जाता है। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न हमारा, मानक हिंदी को आधार बोली के प्रश्न कु, नु, ते, से, ती आदि रूपों को आदर्श भाषा में जो है अस्वीकृत किया गया है, तो ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, जबकि मानक हिंदी में इनकी संख्या कितनी है, तो ये आपको बताना है। तो मानक हिंदी में इनकी संख्या जो है दो मानी जाती है भाई। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर सेवेंटी फोर देख लेते हैं, जिसकी उसकी जो सो आदि सर्वनाम जो है किससे संबंध रखते हैं, तो ये सर्वनाम हमारे जो है संबंधवाचक सर्वनाम से संबंधित है। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न है, इनमें से जो सुमेलित करना है हमें, तू, तुम, आप, ये कौन से सर्वनाम है? ये हमारे पुरुषवाचक सर्वनाम है, ए का दो हो जाएगा। कौन, क्या, कहाँ, ये हमारे प्रश्नवाचक सर्वनाम है, दो का हमारा चार हो जाएगा। और यह, वह, ये ये हमारे निश्चयवाचक सर्वनाम है, तीन का हमारा हो जाएगा पाँच। और जो, सो, जिसकी, उसकी, ये हमारे संबंधवाचक के अंतर्गत आएंगे। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न नंबर सेवेंटी सिक्स, मानक हिंदी में सर्वनाम के कितने भेद हैं? तो मानक हिंदी में सर्वनाम के हमारे छह भेद माने जाते हैं। उसके बाद अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न नंबर सेवेंटी सेवन, हिंदी भाषा का सर्व सर्वांगिक मानकीकरण का प्रश्न सबसे पहले किसने उठाया? तो हिंदी भाषा का जो सर्वांगिक मानकीकरण पर करने का जो प्रश्न है सबसे पहले उठाने वाले जो विद्वान उठाने वाले जो है 1950 में इलाहाबाद विश्वविद्यालय हिंदी विभाग ने उठाया, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देख लेते हैं अगला प्रश्न, मानक हिंदी में व्यावहारिक आधार पर शब्द कितने प्रकार के होते हैं? तो मानक हिंदी में व्यावहारिक आधार पर शब्द जो हमारे पांच प्रकार के होते हैं। लिंग, वचन और कारक को निम्नलिखित में से किसकी कोटियाँ कही जा कहा जाता है? तो लिंग, वचन, कारक को निम्नलिखित में से किसकी कोटियाँ कहा जाता है? आंसर हो जाएगा हमारा संज्ञा की कोटियाँ कहा जाता है। मानक हिंदी की संज्ञा के कितने भेद हैं? तो मानक हिंदी में जो संज्ञा के जो है कितने भेद माने जाते हैं ये आप सभी को पता है, पांच भेद होते हैं संज्ञा के। हिंदी वर्तनी पर पुस्तक लिखने वाले प्रथम रचनाकार का नाम बताइए। तो हिंदी वर्तनी पर जो पुस्तक लिखी वे लिखी छत्रधारी सिंह ने। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर बयासी, उन्नीसवीं शताब्दी के अंतिम चरण में हिंदी वर्तनी पर विचार स्वीकृति करने वाला विद्वान निम्नलिखित में से कौन सा है? तो आंसर हो जाएगा हमारा अंबिका दत्त व्यास। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न हमारा भारतेंदु हरिश्चंद्र तथा राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद के ने अपनी रचनाओं में कारक चिन्हों को कैसे लिखा? तो किस प्रकार से लिखा? उन्होंने अलग करके कारक चिन्हों को अलग करके लिखा। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न नंबर 84, सन 1888 में हिंदी बंगवासी के संपादक ने अपने पत्र में कारक चिन्हों को मिलाकर लिखना उचित ठहराया, तो इसका परख विरोध निम्नलिखित में से किसके द्वारा किया गया? तो सही आंसर हो जाएगा हमारा अंबिका दत्त व्यास के द्वारा। उसके बाद आगे देख लेते हैं प्रश्न नंबर 85, पिचासी, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए कि नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर चुनिए।
किस प्रकार से लिखे गए हैं। तो देख लेते हैं सूची एक और सूची दो को आपस में मिलान करते हुए हम देखें किस विद्वान द्वारा कौन सी पुस्तक लिखी गई। तो सबसे पहले डॉक्टर हरप्रसाद बहारी जी द्वारा जो लिखी गई वो है वर्ण विन्यास की समस्या। तो डॉक्टर हरप्रसाद बहारी जी द्वारा वर्ण विन्यास की समीक्षा समीक्षा सॉरी भाई समस्या नामक जो पुस्तक लिखी गई वर्ण विन्यास की समस्या हर हरदेव बहारी। और माता प्रसाद गुप्त जी द्वारा जो लिखी गई वो पुस्तक है हमारी हिंदी शब्द सागर का स्त्रीकरण। धीरेन्द्र शर्मा जी द्वारा जो लिखी गई उसका पुस्तक का नाम है देवनागरी लिपि चिन्हों की एक रूपता। और ब्रज ब्रजेंद्र शर्मा जी द्वारा लिखी गई उस पुस्तक का नाम है हमारा हिंदी व्याकरण। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न नंबर छियासी, जिसे हम शुद्ध हिंदी कहते हैं वस्तुतः वह जो है मानक भाषा है। उसके बाद देख लेते हैं आगे प्रश्न नंबर सतासी, निम्नलिखित में से किसने कहा कि बालकों के शारीरिक कार्य करने की अक्षमता अधिक होती है जबकि बालिकाओं में स्मृति की योग्यता अधिक होती है? तो ये आपको बताना है। तो ये कथन किस विद्वान के द्वारा कहा गया है कि जो बालक होते हैं अर्थात जो लड़के होते हैं उनमें शारीरिक कार्य करने की अक्षमता अधिक होती है, लेकिन जो लड़कियां होती है, बालिकाएं होती हैं, उनमें स्मृति यानी कि याद रखने की योग्यता अधिक होती है। ये कहा गया निम्नलिखित में से स्किनर जी द्वारा। तो स्किनर द्वारा ये कथन कहा गया, ध्यान रखना है। बढ़ते हैं आगे, पियाजे के अनुसार बच्चा अमूर्त स्तर पर चिंतन, बौद्धिक क्रियाएं और समस्या समाधान निम्नलिखित में से किस अवस्था में करने लगता है? तो पियाजे द्वारा माना गया कि बच्चा अमूर्त स्तर पर चिंतन, बौद्धिक क्रियाएं और समस्या समाधान की जो प्रवृत्ति है वो कब किस अवस्था में देखने को हमें मिलती है बच्चे के, तो आंसर हो जाएगा हमारा औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था में। उसके बाद देख लेते हैं आगे, अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर उनासी, सॉरी भाई नवासी, एट्टी नाइन, अमूर्त बुद्धि वाले व्यक्ति निम्नलिखित में से किस कार्य क्षेत्र को चुनते हैं? तो अमूर्त बुद्धि वाले व्यक्ति निम्नलिखित में से जो है किस क्षेत्र के, किस कार्य के कार्य क्षेत्र को चुनते हैं, ये आपको बताना है। तो इस प्रश्न का हमारा सही आंसर हो जाएगा वकील, साहित्यकार या दार्शनिक, सभी, डी आंसर हो जाएगा हमारा। उसके बाद देख लेते हैं आगे प्रश्न नंबर नब्बे, सामाजिक आर्थिक मुद्दों में जूझ रहे उन बच्चों की जिनकी प्रतिभा प्रभावित हो सकती है तो उसे कौन सहायता करता है? तो सही आंसर इस प्रश्न का हो जाएगा हमारा स्व अधिगम मॉडल। उसके बाद देख लेते हैं आगे। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर इक्यानवे, व्यवहार के कारण व्यवहार में परिवर्तन ही सिखा सीखना कहलाता है। व्यवहार के कारण व्यवहार में परिवर्तन ही सीखना कहलाता है। यह कथन निम्नलिखित में से किसका है? तो ये कथन निम्नलिखित में से दिया गया है जेपी गिल गिलफोर्ड का। उसके बाद देख लेते हैं आगे। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर बानवे, इनमें से कौन सा आंतरिक अभिप्रेरणा का उदाहरण है? तो इनमें से आंतरिक अभिप्रेरणा का जो उदाहरण हम देखते हैं तो स्वयं के लिए समस्या का समाधान करना जो है आंतरिक अभिप्रे आंतरिक अभिप्रेरणा का उदाहरण होता है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर नाइन्टी थ्री, तिरानवे, छोटे बच छोटे शिक्षार्थियों में निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण पठन कठिनाई का नहीं है? तो छोटे शिक्षार्थियों में निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण इनमें से पठन कठिनाई का नहीं है, ये आपको बताना है। तो सही आंसर इस प्रश्न का हो जाएगा हमारा पठन गति और प्रवाह में कठिनाई। तो ये छोटे बच्चे, छोटे जो शिक्षार्थी होते हैं उसका लक्षण पठन कठिनाई में नहीं माना जाता। पठन गति और प्रवाह में कठिनाई, शब्दों और विचारों की समझने में कठिनाई, ये हमारा पठन कठिनाई में शामिल है। सुसंगति, सुसंगत वर्तनी में कठिनाई, ये भी हमारे जो है पठन कठिनाई में शामिल है। वर्ण एवं शब्द पहचान में कठिनाई, ये भी जो है पठन कठिनाई में के अंतर्गत आता है। लेकिन पठन गति और प्रवाह में कठिनाई ये जो है इसके अंदर नहीं आता। उसके बाद बात करें आगे, अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर चौरानवे, अपनी पुस्तक दी कंडीशन ऑफ लर्निंग में सीखने के लिए कितने प्रकार बताए हैं? तो द कंडीशन ऑफ लर्निंग में सीखने के लिए जो प्रकार बताए गए हैं वे कितने प्रकार बताए गए हैं? तो ये आंसर हो जाएगा हमारा आठ प्रकार। द कंडीशन ऑफ लर्निंग जो पुस्तक है उसमें सीखने के जो प्रकार होते हैं वे आठ प्रकार बताए गए हैं। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर पिचानवे, भारतीय समाज की बहुभाषिक विशेषता को कैसे देखा जा, जाना चाहिए? तो भारतीय समाज की बहुभाषिक विशेषता को कैसे देखा देखा जाना चाहिए? तो इस प्रश्न का हमारा सही आंसर हो जाएगा विद्यालय जीवन को समर्थ बनाने के लिए संसाधन के रूप में। तो इस प्रकार से जो है आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर छियानवे, वह अवस्था जब बालक अपने अभिभावकों के साथ कम आनंदित होता है, वह विकास किससे संबंधित है? तो जब बालक अपने अभिभावकों के साथ कम आनंदित होता है, वह जो है विकास हमारा संबंधित होता है निम्नलिखित में से सामाजिक विकास से। तो ये आपको ध्यान रखना है। और लगभग हम जो है 96 प्रश्नों को हमने यहाँ पर कंप्लीट कर लिया है। और आगे हमारा जो पैराग्राफ है, पैराग्राफ को पढ़ने में, इसके प्रश्नों को करने में काफ़ी समय लग जाएगा, इसलिए पैराग्राफ को आप स्वयं से जो है रीड करके उसके प्रश्नों का अभ्यास आपको हर प्रैक्टिस पर सेट के साथ करते हुए चलना है। प्रश्न पत्र के पैराग्राफ के प्रश्नों को भी पढ़ करके आपको जो है करते हुए अपनी तैयारी को आगे बढ़ाते रहना है। वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब कर लेना ताकि नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलता रहे। पढ़ते रहना, आगे बढ़ते रहना। थैंक यू, धन्यवाद।